दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. पिछले दिनों draupadi murmu को राष्ट्रपति पद का प्रत्याशी बनाने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने जब उपराष्ट्रपति पद के लिए बंगाल के गवर्नर साहब जगदीप धनखड़ को अपना प्रत्याशी तय किया तो bjp के बाहर बहुत सारे हलकों में काफी आश्चर्य, लोग काफी चकित रह गए। और दिलचस्प बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी बहुत सारे लोग स्तब्ध थे कि ये क्या हुआ, हमने तो इनको समझा था, उनको समझा था, बहुत सारे अटकलें लगाई जा रही थी, कई नेताओं के नाम आ गए थे। अब उसका नाम, उन लोगों का नाम लेना आज की तारीख में ठीक नहीं होगा, लेकिन जगदीप धनखड़, जैसा हमेशा पिछले कई वर्षों से हम लोग देखते रहे हैं कि बहुत सारे महत्वपूर्ण फैसलों में मोदी और शाह की जो जोड़ी है वो चौंका देती है। अब लोग चौंकते नहीं, क्योंकि सबको मालूम है कि कुछ ऐसा निर्णय होगा जो चौंकाने वाला होगा, इसलिए लोग उतना अब चौंकते नहीं, अंदाज लगा रहे होते हैं कि जरूर कुछ चौंकाने वाला फैसला होगा। और वही हुआ, जगदीप धनखड़ साहब को उपराष्ट्रपति पद के लिए डिक्लेयर कर दिया गया। दोस्तों, आज की अपनी बातचीत में हम दो मुद्दों पर बात करेंगे। एक तो ये कि जगदीप धनखड़ साहब का उपराष्ट्रपति बनाए जाने के पीछे प्रधानमंत्री मोदी का मकसद क्या है। जगदीप धनखड़ भारत के उपराष्ट्रपति यानी राज्यसभा के सभापति के तौर पे उस इनके होने का मतलब क्या bjp के लिए है, या मौजूदा जो सत्ता संरचना है उसके लिए क्या है। और दूसरा कि आखिर क्या वजह है कि विपक्ष, खास तौर पे कांग्रेस पार्टी, चाहे वो राष्ट्रपति का चुनाव हो या उपराष्ट्रपति का चुनाव हो, वो पिछले कई सालों से हम देखते आ रहे हैं, वो अजीब तरह का ढीला ढाला, बिल्कुल ऐसा लगता है कि लुंज पुंज एक ऐसा संगठन जिसमें फैसले भी लुंज पुंज ढंग से लिए जाते हैं। आखिर ये मनोवृत्ति, ये मानसिकता, ये मनोविज्ञान कांग्रेस पार्टी का क्यों झलकता रहा है? तो पहले जगदीप धनखड़ होने का मतलब। दोस्तों, जो लोग राजनीति के एलीट हैं या सत्ता संरचना के एलीट हैं, वो शायद नहीं जानते होंगे कि जगदीप धनखड़ क्या चीज है, उनकी शख्सियत क्या है, क्या मतलब है उनके होने का। जगदीप धनखड़ किसान परिवार से आते हैं, झुंझुनू इलाका उनका रहा है और झुंझुनू से वो सांसद भी रह चुके हैं। और लोगों को याद नहीं होगा, भूल गए होंगे लोग, चंद्रशेखर की सरकार में उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में जगदीप धनखड़ केंद्रीय संसदीय कार्य राज्य मंत्री भी थे कुछ ही महीने, क्योंकि चंद्रशेखर जी की सरकार ही कुछ महीने की थी। और यशवंत सिन्हा जो आजकल इन दिनों राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी हैं विपक्ष के, वह भी उस सरकार में मंत्री थे। तो जगदीप धनखड़ जनता दल के थे, उसके पहले कांग्रेस पार्टी के थे, विधायक भी रहे। विधायक जहां तक मुझे याद आ रहा है किशनगढ़ वगैरह से कहीं से वो चुने गए थे। लेकिन इससे ज्यादा जो राजनीतिक उनकी शख्सियत है, जो बैकग्राउंड मैं बता रहा हूं, उससे ज्यादा महत्वपूर्ण उनकी शख्सियत जो है वो है उनकी वकालत। किसान परिवार से आया हुआ एक व्यक्ति राजस्थान हाई कोर्ट में महज 10 साल के अंदर सीनियर एडवोकेट नामित होता है। ये कोई साधारण बात नहीं है। न जाने कितने साल गुजर जाते हैं सीनियर एडवोकेट बनने में। बार काउंसिल के अध्यक्ष भी रहे वहां, और इतना रुतबा राजस्थान हाई कोर्ट में था जो कि आमतौर पे राजस्थान की जो सियासत है, वहाँ की, वहाँ का जो एकेडमिक्स है, यहाँ तक कि वहाँ का जो एक विधि जगत है, यानी जिसमें वकील वगैरह, अधिवक्ता वगैरह बड़े बड़े हैं, सभी आमतौर पे माना जाता है कि डोमिनेटेड बाय अपर कास्ट है। लेकिन वहाँ पर जगदीप धनखड़ साहब ने अपनी कामयाबी के झंडे गाड़े और वो सीनियर एडवोकेट रहे। उनके बारे में माना जाता था कि वो कानून के इतने जबरदस्त जानकार हैं कि वो केसेस जिता देते हैं। बहुत सारी ऐसी केसेस जो कमजोर भी दिख रही होती हैं, उनमें जिताऊ वकील की उनकी इमेज बन गई। और इस तरह सुप्रीम कोर्ट में भी उन्होंने काफ़ी समय तक यहाँ भी वकालत की। तो जगदीप धनखड़ का ये जो ये जो चेहरा है, ये जो रूप है, उसको बाहर के लोग कम समझते हैं या कम जानते हैं। और यही कारण है कि जब वो गवर्नर बने तो उन्होंने न केवल एक कामयाब, लोकप्रिय, अधिक वोट से जीतने वाली अपनी पार्टी के हिसाब से अगर देखा जाए तो ममता बनर्जी को परेशान किया मुख्यमंत्री के तौर पे, टेक्निकल इश्यूज पर, लीगल इश्यूज पर। कई बार तो कैबिनेट को दोबारा बैठकर कोई फैसला बदलना पड़ता था। चीफ सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी बहुत सारे परिपत्र भेजते थे, उन परिपत्रों में विधायी गलतियाँ निकाल देते थे गवर्नर, और गवर्नर अपने ओएसडी से लेकर अपने सेक्रेटरी पर भी कानून की जानकारी में भारी पड़ते थे। तो इस तरह जगदीप धनखड़ ने एक वन मैन शो की तरह अगर देखा जाए तो राजभवन में रुतबा उनका बना रहा। और हाल के वर्षों में इस तरह का गवर्नर कम देखा गया जिसने एक चुनी हुई चुनी हुई सरकार को लीगल पॉइंट पर, पॉलिटिकल नहीं, लीगल पॉइंट, पॉलिटिकल पर तो वो बोलते थे, उसको बहुत सारे लोग सीरियसली नहीं लेते थे, बहुत सारे लोग उसकी आलोचना भी करते थे, लेकिन कई मसलों में वो कानूनी पेंच निकाल देते थे। अब जैसे उदाहरण के तौर पे, जो एक जर्नलिस्ट के तौर पे मुझे भी जानकारी मिली, आ, कुछ आ, बंगाल के अखबारों में खबरें भी छपी कि एक बार कैबिनेट ने एक फैसला किया जिसमें विधानमंडल के, विधानसभा के आहूत होने वाले सत्र का समय जो है उसमें कुछ ऐसा था जो टेक्निकली वो संभव नहीं था। उस पर गवर्नर साहब ने उंगली उठा दी कि ये कैसे होगा, और अगर हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है। अंत में पूरी कैबिनेट को बैठनी बैठना पड़ा और फैसला बदला गया। तो ऐसे ऐसे पेंच वो निकालते रहते थे। तो दोस्तों, हमारा ये कहना है कि मौजूदा हुकूमत के लिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए राज्यसभा में एक ऐसा सभापति भी चाहिए था जो कानून और संविधान के मामलों का मर्मज्ञ हो, जानकार हो। और सभापति अगर जानकार है तो सोने में सुहागा, और वो अगर सत्ता पक्ष से जुड़ा है, सत्ता पक्ष से उसकी बैकग्राउंड जुड़ती है कम से कम, क्योंकि आमतौर पे चुनाव लड़ते समय लोग बताते हैं कि भाई अब वो पार्टी वोटी से बाहर हो गए, अब वो गवर्नर भी बने तो पार्टी से बाहर हो गए, लेकिन कौन नहीं जानता कि पृष्ठभूमि में वो राजनीतिक सोच काम करती रहती है। बहुत वर्ष हुए, बहुत तो नहीं लेकिन कई वर्ष हो गए, अरुण जेटली जैसा bjp का एक्सपर्ट व्यक्ति जो संविधान के मामलों को, कानून के मामलों को बहुत अच्छी तरह समझता था, और वो उनके निधन के बाद सत्ताधारी दल के पास, सरकार के पास उस तरह का कोई व्यक्तित्व नहीं दिखाई पड़ा। और यही कारण है कि चाहे वो कैबिनेट के फैसलों में कानूनी जानकारी की बात हो या सदन के मामलों में हो, एक कमी महसूस करती थी भारतीय जनता पार्टी, जबकि कांग्रेस के पास एक्सपर्ट्स की कमी नहीं रही है, क्योंकि बहुत दिनों से सत्ता सत्ता में रही पार्टी है। कपिल सिब्बल, अभिषेक मनु सिंघवी, न जाने कितने लोग, विवेक तनखा, कई नाम गिना सकते हैं। लेकिन bjp के पास अरुण जेटली के बाद नाम तो बहुत हैं, लेकिन उस तरह का एक्सपर्ट जो पकड़ भी रखता हो संरचना पर, कानून से जुड़ी जो अपने मुल्क में संरचना है उसमें पकड़ भी जो रखता हो, ऐसा कोई नहीं था। माना यह जा रहा है कि जगदीप धनखड़ के राज्यसभा का सभापति बनने से एक तो राज्यसभा में यानी अपर हाउस में जो कार्रवाई के संचालन की स्थिति है उसमें एक चुस्ती आएगी, पार्टी के लिए, सरकार के लिए, सत्ता पक्ष के लिए एक कंफर्टेबल पोजीशन होगी। अपोजिशन जो बार बार नियम का हवाला देता रहता है उस पर रूलिंग देने वाला एक सभापति होगा। और दूसरी तरफ वाइस प्रेसिडेंट के रूप में भी एक रोल है और वो रोल कई बार सत्ताधारी जो पक्ष है, सत्ता पक्ष है, उसके लिए मददगार साबित होता है। तो यही सब सोचकर आ, मैं समझता हूं कि जगदीप धनखड़ साहब को तमाम अन्य लोगों की दावेदारी के बीच उपराष्ट्रपति बनाने का फैसला हुआ, जो कि भारतीय जनता पार्टी की राजनीति में कुछ साल पहले तक, यानी गवर्नर बनने से पहले तक लगभग हाशिए पर थे। वसुंधरा राजे ने राजस्थान की पॉलिटिक्स में उन्हें कोई बहुत महत्व नहीं दिया, लेकिन जगदीप धनखड़ के बनने से और उनके एक बड़े बड़ी पर्सनालिटी के रूप में सियासत में उभरने से भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ यही फायदा नहीं होगा, उसको फायदा होगा राजस्थान, हरियाणा, पश्चिम उत्तर प्रदेश, इन इलाकों में सियासत की गोटियों को फिट करने में भी। राजस्थान में बहुत कम ऐसी सीटें हैं जहां जाट अपनी उपस्थिति नहीं दर्ज कराते, यानी जाट समाज के लोगों का काफी वहां पर एक तरह से प्रभाव है, दबदबा है और जो वोटिंग पैटर्न है उसमें काफी महत्वपूर्ण भूमिका है। ऐसे में वसुंधरा राजे के अलावा एक और बड़ी शख्सियत जो भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में कहीं ना कहीं, वो भले पार्टी पॉलिटिक्स में ना हो, लेकिन एक इन्फ्लुएंस कायम करने में मैं समझता हूं कि भारतीय जनता पार्टी को के लिए मददगार साबित होगी राजस्थान में। एक यह भी पहलू है। और मत भूलिए कि राजस्थान का चुनाव अगले साल है। हरियाणा, हरियाणा में भी प्रभाव डालेगा उनका होना, पश्चिम उत्तर प्रदेश में भी डालेगा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो जगदीप धनखड़ के होने का मतलब बताती हैं। और दूसरी बात जो मैं आपसे कर रहा था, कह रहा था कहने को, कि कांग्रेस पार्टी जो विपक्ष की सबसे महत्वपूर्ण पार्टी है, बड़ी पार्टी है, जिसने इतने वर्षों तक सत्ता का संचालन किया है इस देश में, वो कैसे कैंडिडेट्स के चयन में एकदम लुंज-पुंज, जैसे लगता है कि कोई तेजस्विता खो बैठती है, खो बैठी है पार्टी। ऐसा लगता है कि निर्णय करने वाले लोगों को ये समझ में नहीं आता कि निर्णय कब करना चाहिए, क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। अब देखिए, ये सिलसिला आज की बात नहीं है। सन 2002, सन 2002 में सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी यानी एनडीए ने एपीजे अब्दुल कलाम साहब को राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार बनाया।
और राष्ट्रपति पद के लिए जब उम्मीदवार बनाया तो विपक्ष में रहने वाली कई पॉलिटिकल पार्टी ने सपोर्ट उनको किया था। कई पार्टियों ने, उत्तर प्रदेश की कई पार्टियों ने किया, बहुत प्रमुख पार्टी ने किया। कांग्रेस पार्टी अंत तक झूलती रही कि उसे क्या करना है, वो किसके पक्ष में जाए, एपीजे अब्दुल कलाम का विरोध करे तो कैसे करे और किसी और कैंडिडेट को सपोर्ट करे तो कैसे करे। अल्टीमेटली इलेक्शन से कुछ ही दिन पहले उसने एपीजे अब्दुल कलाम का सपोर्ट कर दिया, यानी bjp और कांग्रेस का कैंडिडेट एक हो गया। लेफ्ट फ्रंट ने उस समय काफी मजबूत था लेफ्ट फ्रंट, उसने समर्पण नहीं किया कांग्रेस की तरफ से की तरह से। उसने कैप्टन लक्ष्मी सहगल, आजाद हिंद फौज की कैप्टन, सुभाष चंद्र बोस की सहकर्मी, उनके साथ कंधे में कंधा मिलाकर संघर्ष करने वाली लक्ष्मी सहगल को, डॉक्टर लक्ष्मी सहगल को, जो सोशल एक्टिविस्ट के रूप में कानपुर और पूरे इलाके में बहुत मशहूर थी, पूरा देश उनको जानता है उनकी वीरता के बारे में, स्वाधीनता सेनान सेनानी के तौर पे उनको लेफ्ट फ्रंट ने अपना कैंडिडेट बना दिया। कई पॉलिटिकल पार्टीज ने एक्सटेंड किया उनको सपोर्ट, कई पॉलिटिकल पार्टीज ने, आमतौर पे छोटे मझोली पार्टियों ने, क्षेत्रीय पार्टियों ने, और जबरदस्त कैंपेन किया। हार जीत अपनी जगह है, सबको मालूम है कि कांग्रेस और bjp दोनों मिलकर जिस कैंडिडेट को सपोर्ट कर रही हैं वो जीतेगा निश्चित रूप से, लेकिन कैप्टन लक्ष्मी सहगल की जो हार थी वह भी एक पॉलिटिकल कैंपेन के तौर पर देखा जाए तो वो एक बड़ा बड़ा उपक्रम था, एक बड़ा अभियान था, उसका फायदा मिला लेफ्ट को, विपक्ष को। लेकिन कांग्रेस पार्टी इस चुनाव में न तो प्रेसिडेंट के लिए उसके पास इस तरह का कोई कैंपेन था, कोई एजेंडा था, कोई विचार था कि आखिर यशवंत सिन्हा प्रेसिडेंट के रूप में क्यों लड़ रहे हैं, क्या उनका एजेंडा है, सिवाय इसके कि वो प्रधानमंत्री मोदी के आलोचक हैं फिलहाल कुछ साल से, 2018 के बाद से। लेकिन क्या वो bjp की राजनीति से असहमत हैं? क्या वो हिंदुत्व से असहमत हैं? क्या उनको सेकुलर डेमोक्रेटिक जो एजेंडा इस देश का है उसको लेकर कोई उनका नया कमिटमेंट जागा है जो पहले नहीं था? इन्वेस्टमेंट को लेकर, डिसइन्वेस्टमेंट को, को लेकर उनकी क्या पोजीशन है? निजीकरण को लेकर उनकी क्या पोजीशन है? पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को जिस तरह डिस्ट्रॉय किया जा रहा है उस पर क्या उनकी पोजीशन है? इस पूरे कैंपेन में चुनाव के कहीं नहीं दिखा।
तो प्रेसिडेंट का चुनाव कांग्रेस पार्टी ने और उसके साथ जुड़ी जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्होंने लगभग सरेंडर कर दिया। पॉलिटिकल कैंपेन का कोई मतलब नहीं रहा। जितनी पॉलिटिकल बहुत सारी यूपीए से जुड़ी पार्टियां, अपोजिशन के साथ जुड़ी पार्टियां, वो अलग हो गई। जेएमएम, जेएमएम तो बिल्कुल पार्ट एंड पार्शियल रहा है, वो अलग हो गई। आप देखिए शिवसेना, सबने कई कई पॉलिटिकल पार्टी ने कहा वो सपोर्ट नहीं कर सकती हैं यशवंत सिन्हा को। तो एक तो इतना बड़ा विभाजन दिखा। उत्तर प्रदेश का देख लीजिए, सपा को छोड़कर और जो अपोजिशन की पार्टीज हैं वो अलग, बसपा अलग हो गई। तो ये जो पहलू रहा है इलेक्शन का, ये बहुत ही निराशाजनक है। और वाइस प्रेसिडेंट के लिए जो चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने, एनसीपी ने, सबने मिलकर कैंडिडेट पुटअप किया है, ठीक है, कंसिस्टेंसी रही है margaret alva की पॉलिटिकल करियर में, वो यशवंत सिन्हा की तरह नहीं है। सेकुलर डेमोक्रेटिक एक लीनिंग हमेशा उनके साथ जुड़ी रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन क्या margaret alva, 80 साल की margaret alva उपराष्ट्रपति के लिए आज के दौर में कितनी रिलेवेंट कैंडिडेट हैं, ये देखा जाना चाहिए। और मुझे लगता है कि ऐसा लगता है कि उनको पार्टी ने, कांग्रेस पार्टी ने और दूसरी जो अपोजिशन पार्टी हैं, उन्होंने मजबूरी में एक कैंडिडेट के रूप में उनको सामने ला दिया। जैसे मानो कोई मिल नहीं रहा है तो चलो इनको लड़ा दो। तो हमारा कहने का मतलब यह है कि भारतीय जनता पार्टी उसकी राजनीति से चाहे हमारी आपकी जितनी असहमतियां हों, लेकिन फैसले लेने में जिस तरह सूझबूझ, समीकरणों को देख देखकर काम करना, चुस्ती, तेजी, फैसले तेजी से लेना, उसके ठीक उलट जो अपोजिशन खासकर कांग्रेस पार्टी, वो एक फैसले लेने में बहुत समय झूलती रहती है, ये करें वो करें। असमंजस का नाम कांग्रेस पार्टी है, दुविधा का नाम कांग्रेस पार्टी है, और विपक्ष की अगर नैया डगमगा रही है तो उसकी वजह कांग्रेस है, क्योंकि कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी है विपक्ष की। तो इस चुनाव पर सिर्फ मैं यही खास तौर पे कहना चाहता था कि जगदीप धनखड़ होने का मतलब क्या है, क्योंकि बहुत सारे हलकों में ये समझा नहीं जा पा रहा है या इसको समझने की कोशिश नहीं की जा रही है कि आखिर जगदीप धनखड़ उपराष्ट्रपति पद के लिए क्यों नामित किए गए। बहुत सारे ट्रेडिशनल पारंपरिक भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के होने के बावजूद bjp में एक न्यू एंट्रेंट, माने अपेक्षाकृत एक नए व्यक्ति को कैसे नरेंद्र मोदी जैसा प्रधानमंत्री कैसे उन पर क्यों भरोसा किया? तो उसकी वजह यही है कि उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण किरदार शख्सियत के तौर पे जगदीप धनखड़ दिखे और इसीलिए उनको उपराष्ट्रपति के लिए नामित किया गया और उनका जीतना लगभग तय माना जा रहा है। तो आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।